यूपी में दंगे के आरोपियों के घर पर बुलडोजर चलाने के खिलाफ दाखिल अर्जी पर आज Supreme Court सुनवाई करेगा। याचिका जमीयत उलेमा हिंद ने दाखिल की है। याचिका में बुलडोजर एक्शन पर फौरन रोक लगाने की मांग की गई है।
पत्थरबाजी और दंगे के आरोपी के घर को इस तरह बुलडोजर से जमींदोज कर देना कितना सही है, आज इस सवाल पर सुप्रीम सुनवाई का दिन है। देश की सर्वोच्च अदालत आज जमीयत उलेमा हिंद की अर्जी पर सुनवाई करेगी। जमीयत ने prayagraj में पिछले जुम्मे को हुई पत्थरबाजी के कथित मास्टरमाइंड जावेद के घर पर बुलडोजर वाली कार्रवाई के बाद Supreme Court में याचिका दाखिल की थी। यह तस्वीर जावेद के घर की है, जिसे रविवार को गिरा दिया गया था। जमीयत उलेमाए हिंद ने Supreme Court से बुलडोजर वाली कार्रवाई पर रोक लगाने की मांग की है। जमीयत उलेमाए हिंद ने अपनी अर्जी में कहा है कि उचित प्रक्रिया का पालन किए बिना यूपी सरकार कोई कार्रवाई न करे। अर्जी में सर्वोच्च अदालत से यूपी सरकार को ये निर्देश देने की मांग की गई है कि बिना उचित प्रक्रिया के ध्वस्तीकरण की कार्रवाई बंद हो। याचिका में ये भी कहा गया है कि जिन अधिकारियों ने अवैध निर्माण के नाम पर बुलडोजर चलाए हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई कर दंडित किया जाए। याचिका के मुताबिक इन अधिकारियों ने प्रदेश सरकार के बनाए म्युनिसिपल लॉ की अवहेलना की है। prayagraj में जावेद के घर पर बुलडोजर एक्शन की विपक्ष से लेकर कानून के जानकार तक आलोचना कर चुके हैं।
तो अगर ये प्रॉपर्टी अगर ये प्रॉपर्टी जावेद की होती तो भी ये डिमोलिशन इस तरह से नहीं किया जा सकता था। फैक्ट्स मेरे पास अवेलेबल है, इसके आधार पर यही है कि उनको एडिक्वेट नोटिस नहीं दिया गया। एक रीजनेबल टाइम पीरियड के साथ जो नोटिस दिया जाना चाहिए था वो नोटिस नहीं दिया गया और साथ साथ नोटिस प्रॉपर्टी के ओनर को भी नहीं दिया गया। ऐसा नहीं किया जाता है तो वो एक्ट इलीगल है।
जमीयत की अर्जी पर सुनवाई जस्टिस ए एस बोपन्ना और जस्टिस विक्रम नाथ की बेंच करेगी। ये बेंच जमीयत की एक और अर्जी पर सुनवाई करेगी। पहली अर्जी दिल्ली के जहांगीरपुरी में आरोपियों के घर पर बुलडोजर चलाने को लेकर है। रामनवमी शोभा यात्रा के दौरान पथराव के आरोपियों के घरों पर बीस अप्रैल को बुलडोजर वाली कार्रवाई हुई थी। जमीयत की अर्जी पर Supreme Court ने कार्रवाई पर रोक लगा दी थी। अदालत ने इस मामले में केंद्र सरकार, नई दिल्ली नगर निगम, दिल्ली पुलिस और संबंधित पार्टियों को नोटिस भेजा था। जमीयत ने अपनी ताजा अर्जी में जहांगीरपुरी मामले में Supreme Court को स्टे का भी जिक्र किया है। जमीयत के मुताबिक यूपी में जो कुछ हो रहा है वो जहांगीरपुरी से ज्यादा खतरनाक है। अनीसा माथुर के साथ संजय शर्मा, दिल्ली, aajtak.